नमस्कार दोस्तों तो आपका स्वागत है Sharda Haritas की रसोई में। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कि कैसे हम मखानों को भून सकते हैं, roasted Makhane बना सकते हैं बिना किसी घी की सहायता से। और क्यों हम बिना घी की सहायता से बनाना चाहते हैं? क्योंकि कुछ लोग जो इनको कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम होती है, जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं, उनके लिए ये बेस्ट हैं। तो क्या करेंगे हम हम गैस ऑन करेंगे और उसके ऊपर एक कढ़ाई के अंदर कुछ Makhane डालेंगे। अब आप देख सकते हो कि मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई ले ली है, नॉर्मल कढ़ाई, आप नॉन स्टिक कढ़ाई भी ले सकते हो, बट ये मैंने इसलिए यूज़ की है ताकि लोगों को पता लगे कि नॉर्मल कढ़ाई में भी आप बना सकते हो। तो आपने क्या करना है, एक कड़छी की सहायता से इसको चलाना है ताकि जो Makhane हैं वो जल ना जाएं और आप हल्की आंच में इसको भूनेंगे। इस तरह से आप रोस्ट कर सकते हैं। Makhane खाने का बहुत ज़्यादा इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू है। क्यों? क्योंकि Makhane कोलेस्ट्रॉल लो करता है और क्या करता है कि आपकी हेल्थ को इम्प्रूव करता है, जो आपकी बोन्स हैं, जो आपकी हड्डियां हैं, उनको इम्प्रूव करता है। तो इसलिए मैं लेकर आई हूँ आपके सामने Makhane.
तो दोस्तों, Makhane अच्छे होते हैं, हाई हाई इन फाइबर होते हैं, जो कि डाइजेशन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो आप देख सकते हो कि मैं कैसे इनको कढ़ाई में चला रही हूँ ऐसे कड़छी की सहायता से, ताकि ये नीचे लगे भी ना, ये जलेंगे भी नहीं और करारे करारे बन जाएंगे। आ, मखानों को वैसे तो हम इंग्लिश में fox nut भी बोलते हैं। और जैसे कि आप चला लेंगे इसको चार से पाँच मिनट के लिए, तो आप इसको ऐसे पीस के देख सकते हैं कि ये कैसे हार्ड हो जाता है। यूज़ुअली जो Makhane होते हैं बिना रोस्टेड वाले वो बहुत आ, दब दब जाते हैं हाथों से, बट ऐसे ये रोस्टेड हो जाता है। तो आप इसको स्नैक्स टाइम में भी यूज़ कर सकते हो, आप चाय के साथ इसको खा सकते हो। आ, कुछ लोगों को जैसे स्नैक्स के स्नैक्स के टाइम पे समोसा खाने का मन करता है या कुछ और खाने का मन करता है, बट आप अगर हेल्दी चॉइस लेना चाहते हो तो आप।